हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आप सबको Koloro App का Full information देने वाला हूँ। एंड गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल डिटेल्स में समझाऊंगा कैसे आप सब Koloro App का यूज़ कर सकते हैं। सो आप सब वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा एंड चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। तो सबसे पहले गाइज आपको यहाँ से गूगल प्ले स्टोर में चले जाना है एंड वहाँ पे आपको कोलोरो सर्च करनी है एंड ये वाला एप्लीकेशन आपको फर्स्ट में दिखेगा, इसे आप सबको इंस्टॉल कर लेनी है। एंड गाइज इंस्टॉल करने के बाद इसे आपको ओपन करनी है एंड ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा। सो आपको गाइज कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा एंड नीचे में आपको प्लस का आइकॉन दिखेगा। जस्ट आपको प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करनी है एंड गाइज यहाँ से आपको अलाउ वगैरह आएगा तो जस्ट आपको यहाँ से अलाउ कर देनी है एंड जो भी आपको गैलरी का पिक्चर को एडिट करनी है जस्ट आप सब यहाँ से इसे सेलेक्ट कर लीजिएगा। एंड सबसे पहले में गाइज़ आपको यहाँ से इफेक्ट का बटन मिलता है। यहाँ पे गाइज़ आपको बहुत ही अलग-अलग किस्म के आपको यहाँ से इफेक्ट मिल जाएंगे। आपको जो भी इफेक्ट वगैरह यूज़ करना है आप सब यहाँ से अपने हिसाब से जितना भी इफेक्ट का ऑपसिटी वगैरह चाहिए आप सब यहाँ से अपने हिसाब से रख सकते हैं। एंड गाइज़, अ, उसके बाद गाइज़ आपको यहाँ से एक और लेयर का पैनल दिख जाएगा। इसमें भी गाइज़ आपको बहुत सारे इफेक्ट मिल जाएंगे। इसमें बहुत सारा इफेक्ट फ्री का भी है एंड बहुत सारा इफेक्ट आपको पेड भी खरीदना पड़ेगा। एंड जो थर्ड में है गाइज़ यहाँ से एडिट का ऑप्शन जो है शुरू होता है। जस्ट आपको थर्ड वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से गाइज़ सबसे पहले आपको फर्स्ट ऑप्शन में लाइट्स का ऑप्शन मिल जाएगा। सो सबसे पहले आपको लाइट्स वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड सबसे पहले गाइज आपको यहाँ से ब्राइटनेस का ऑप्शन मिल जाएगा। अगर आपके पिक्चर में कम ब्राइटनेस वगैरह है तो आप सब यहाँ से अपने ब्राइटनेस को इंक्रीज़ कर सकते हो या आप एक्सपोजर को भी बढ़ा सकते हो। तो चलिए गाइज मैं थोड़ा सा ब्राइटनेस को लगभग पाँच के आसपास जो है इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड यहाँ से कॉन्ट्रास्ट को भी मैं थोड़ा सा जो है इंक्रीज़ कर लूँगा लगभग ट्वेंटी के आसपास। एंड गाइज हाईलाइट्स है, इसे आप सब पिक्चर के हिसाब से डिक्रीज़ या इंक्रीज़ कर सकते हैं। सो मैं हाईलाइट्स को लगभग ट्वेंटी के आसपास कम कर दूंगा। एंड गाइज शैडो है, शैडो को भी मैं लगभग ट्वेंटी के आसपास जो है बढ़ा दूंगा। एंड एम्बियंस है, इसे भी आप सब अपने पिक्चर के हिसाब से जो है डाल सकते हैं। जैसे ही आप सब एम्बियंस को बढ़ा देते हैं सभी पिक्चर में आपका जो है यहाँ से लाइट पॉपअप हो जाता है। मतलब जो भी आपका पिक्चर में कलर होगा सभी कलर सैचुरेट हो जाएगा। सो मैं एम्बियंस को लगभग फाइव के आसपास जो है इंक्रीज़ करूँगा एंड नीचे से मैं डन कर लूँगा। एंड गाइज हमारा अभी लाइट्स वाला जो है प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है। एंड सेकंड में जो है डब्लू बी करके कुछ है, शायद वाइट बैलेंस है, जस्ट मैं इस पर क्लिक करूँगा। एंड यहाँ से गाइज आप सब टेम्परेचर एंड टिंट वगैरह कम या ज़्यादा वगैरह कर सकते हैं, आप सब अपने हिसाब से कर लीजिएगा। फिलहाल मैं इसे यूज़ नहीं करूँगा।
एंड गाइज थर्ड में आपको एच एस एल का बटन मिल जाएगा, जस्ट आपको एच एस एल वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड गाइज यहाँ से जो अगर लाइटरूम में जो आप मिक्स टूल यूज़ किए होंगे सेम यही एच एस एल में है। सो जस्ट गाइज आपको यहाँ से सबसे पहले फेस का कलर जो है सेकंड में है ऑरेंज, इसे आपको सेलेक्ट करनी है। एंड गाइज इसका जो है लुमिनेंस को आपको माइनस कर लेनी है। नहीं गाइज यहाँ से सैचुरेशन को आपको माइनस करनी है एंड लुमिनेंस को आपको प्लस करनी है। जितना भी आपको फेस वाइट चाहिए आप सब अपने हिसाब से डाल सकते हैं। एंड जो भी आपका बैकग्राउंड का कलर है आप सब उसका सैचुरेशन एंड ह्यू वगैरह अपने हिसाब से इंक्रीज़ या डिक्रीज़ कर सकते हैं। तो मैं गाइज़ मैं यहाँ से इसको मैं कुछ इतना ह्यू कर लूँगा। एंड जो भी आपका कपड़ों वगैरह का कलर है आप सब उसका भी सैचुरेशन वगैरह इंक्रीज़ कर सकते हैं। सो आप सब अपने हिसाब से अपने पिक्चर को इसमें कस्टमाइज करके एडिट कर सकते हैं। सो एच एस एल में यही कुछ है। एंड मैं कुछ इतना करके नीचे से मैं डन करूँगा। एंड उसके बाद गाइज आपको डिटेल्स का आपको बटन दिखेगा, जस्ट आपको डिटेल्स वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से गाइज आपको ब्लर, शार्पन, सैचुरेट वगैरह डालना है। तो जस्ट मैं यहाँ से सैचुरेट को लगभग टेन के आसपास डालूंगा एंड शार्पिंग को मैं लगभग ट्वेंटी के आसपास रखूँगा ताकि आपका पिक्चर शार्प हो जाए। एंड यहाँ से अगर आप ब्लर को रखते हैं तो आपका पूरा पिक्चर ब्लर हो जाता है। सो मैं इतना ही करके नीचे से डन करूँगा। एंड उसके बाद गाइज आपको यहाँ से बॉर्डर्स का आपको बटन मिल जाएगा। एंड यहाँ से आप जो भी कलर का बॉर्डर वगैरह रखना चाहते हैं आप सब यहाँ से अपने हिसाब से रख सकते हैं। फिलहाल मैं इसे भी कैंसिल कर दूंगा। एंड उसके बाद गाइज आपको कलर्स का आपको बटन दिखेगा, आप यहाँ से वाइब्रेंस, सैचुरेशन वगैरह आप सब यहाँ से इंक्रीज़ कर सकते हैं। सो मैं वाइब्रेंस को लगभग यहाँ से ट्वेंटी के आसपास मैं रखूँगा एंड सैचुरेशन को भी मैं थोड़ा भी छेड़छाड़ नहीं करूँगा। एंड आप अपने हिसाब से जो भी डालना वगैरह चाहते हैं आप सब डाल सकते हैं। फिलहाल मैं इतना करके नीचे से डन कर लूँगा। एंड उसके बाद गाइज यहाँ से मोशन वगैरह है, आप सब यहाँ से अपने पिक्चर में ये कुछ इस टाइप का मोशन वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। सो चलिए मैं इसे भी कैंसिल कर दूँगा। एंड उसके बाद गाइज डिस्प्रेशन है, सो जस्ट मैं इस पर क्लिक कर दूँगा। एंड यहाँ से गाइज कुछ इस टाइप से देख सकते हैं, जो ये वाला सर्कल है ये आप फेस पे रख के एंड जैसे ही आप यहाँ से इसे जो है कम या बेस कीजिएगा तो आपको कुछ इस टाइप का जो ग्लिच टाइप का इफेक्ट होता है उस टाइप का यहाँ से आ रहा है। तो इसे भी मैं अभी कैंसिल कर दूंगा। एंड उसके बाद गाइज स्प्लिट टोन है, जस्ट स्प्लिट टोन पे मैं क्लिक करूंगा। एंड यहाँ से जो भी कलर का आप सब शैडो हाईलाइट्स वगैरह डालना चाहते हैं आप सब यहाँ से उस टाइप से कलर वगैरह चूज करके आप सब डाल सकते हैं। इसे भी मैं फ़िलहाल कैंसिल करूँगा। एंड उसके बाद गाइज कर्व टूल है, आप सभी इसे तो यूज़ किए ही होंगे कुछ इस टाइप से जो है तो इसे भी मैं कैंसिल कर दूंगा कर्व टूल को। उसके बाद ह्यू है, आप सब यहाँ से ह्यू चेंज कर सकते हैं डायरेक्ट पूरे फोटो पे जो भी कलर डालना चाहते हैं। लेकिन ये वाला जो है ऑप्शंस का कोई यूज़ नहीं है, यहाँ फेस में भी कलर जो है चेंज हो जाता है। सो इसे भी मैं फ़िलहाल कैंसिल कर दूंगा। एंड गाइस जैसे ही आप यहाँ से डी नॉइज़ को ऑन या ऑफ करते, जैसे देख सकते हैं अभी हमारा डी नॉइज़ ऑफ है। सो अभी आप सब देख सकते हैं हमारा पिक्चर में जो है बहुत सारा जो है फेस में यहाँ से दाग धब्बे या जो भी कुछ है, जैसे ही आप सब इसे डी नॉइज़ को ऑन कर देते हैं आपका एकदम पूरा फेस स्मूथ हो जाएगा एंड पूरे पिक्चर में आपका ग्लो आ जाएगा। जैसे कि आप सब यहाँ से नीचे से बिफोर एंड आफ्टर देख सकते हैं। इसमें तो गाइज नहीं दिखेगा, आप सब जैसे ही आप अपने फ़ोन में एडिट वगैरह कर रहे हैं तो आप सब यहाँ से डी नॉइज़ को ऑन या ऑफ करके देखिएगा, आपके पिक्चर में बहुत ही जो है डिफरेंट टाइप का आपको नज़र दिखेगा। बहुत ही सही ऑप्शन है ये डी नॉइज़। इसको ऑन करने से आपका पूरा फेस या पूरा पिक्चर आपका खुद पे खुद यहाँ से जो है स्मूथ हो जाता है। एंड उसके बाद गाइज लास्ट चौथा नंबर आपको यहाँ से क्रॉप का यहाँ से मिल जाता है। जो भी साइज़ में आप सब यहाँ से अपने पिक्चर को क्रॉप वगैरह करना चाहते हैं आप सब यहाँ से कर सकते हैं एंड यहाँ से रोटेट वगैरह भी कर सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ से कैंसिल कर देता हूँ। एंड जैसे ही गाइज आप सब यहाँ से अपने पिक्चर को एडिट वगैरह कर लेते हैं उसे उसके बाद आपको इसे गैलरी में सेव करनी होती है। सो गाइज गैलरी में सेव करने के लिए ऊपर में जस्ट आपको एरो का बटन दिखेगा, सॉरी गाइज यहाँ से डन का ऑप्शन जो सही का निशान है जस्ट उस पर गाइज आपको यहाँ से क्लिक करनी है एंड कुछ इस टाइप का प्रोसेसिंग लेगा। एंड उसके बाद गाइज आपका पिक्चर यहाँ से देख सकते हैं गैलरी में हमारा सेव हो चुका है। या फिर से आप यहाँ से सेव वाले बटन पर क्लिक कीजिएगा तो फिर से आपका गैलरी में पिक्चर सेव हो जाएगा। सो गाइज़ कुछ इस टाइप से आप सब कोलो, Koloro App का यूज़ करके आप सब अपने कोई भी पिक्चर को एडिट वगैरह कर सकते हैं एंड कहीं भी सोशल मीडिया पे आप सब अपलोड कर सकते हैं। सो गाइज़ आज की इस वीडियो में बस इतना ही। सो यकीन करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो आप सब वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। चैनल अपने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।